तो अगर आप कौन सी dc machine खरीदना चाहते हैं तो बहुत कंफ्यूज में रहते हैं। देखो मेरे पास में है तो तीन मशीन, पर ये आपके काम की नहीं है, आपके काम की ये दो मशीन है, ठीक है। ये हम आईफोन में यूज़ करते हैं। ये मशीन है कोराट की सबसे फेमस, और ये आपकी युवा की है three zero zero five D, ये चाइनीज़ मशीन है। तो ये भी काफ़ी यूज़ करते हैं टेक्नीशियन, ये भी काफ़ी यूज़ करते हैं। तो दोनों मशीन में क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है, मैं आपको इस वीडियो में आपको बताता हूँ। सबसे पहले अगर आप रफ़ यूज़ करते हैं और आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है, आपको <clears throat> basically shorting का या किसी भी चीज़ का, तो आप ये मशीन यूज़ कर सकते हैं। ये फोर डिजिट मशीन है, ये ये फोर डिजिट मशीन है, ये फाइव डिजिट मशीन है। ये आपका वोल्टेज है, ये भी वोल्टेज है, दोनों ही तीस वोल्टेज और फाइव एम्पियर पर चलती है। ये भी तीस वोल्टेज फाइव एम्पियर पर चलती है मैक्सिमम। यहाँ पर भी आपको चैनल मिलेंगे और यहाँ पर भी आपको चैनल मिलेंगे। यहाँ पर भी आपको over current protection, voltage protection मिलेगा, यहाँ पर भी मिलेगा, अलग कुछ भी नहीं है। प्लस यहाँ पर भी आपको ऑन ऑफ का बटन मिलेगा, यहाँ पर भी आपको ये ऑन ऑफ का बटन मिलेगा इस तरीके से। प्लस यहाँ पे दो ऑप्शन अलग मिलेंगे, ये आपको डायरेक्ट दे दिया कि दो एम्पियर पे चलाना है तो सीधे ये दबा सकते हैं, और या तो पाँच एम्पियर में चलाना है तो सीधे ये उन्नीस वोल्ट पे ये सेट हो जाएगा। तो ये लैपटॉप वालों के लिए दिया होगा और ये आपके मोबाइल वालों के लिए दिया होगा, पर वो नहीं, नहीं जानते कि मोबाइल में अब दो एम्पियर पे फ़ोन चालू नहीं होते हैं, ठीक है। तो आ, कहने का मतलब ये है कि आपके लिए कौन सी बेस्ट है। तो अगर आप शॉर्टिंग में बहुत नैनो शॉर्टिंग तक जाना चाहते हैं तो ये बेस्ट है आपके लिए, क्योंकि ये चार डिजिट है। इसमें आपको क्या होता है कि ये जीरो आ जाए तो आपको लगता है आपका फ़ोन शॉर्ट नहीं है, पर जोड़ी नहीं है, हो सकता है चौथे पे जीरो आ जाए, तो इससे हमें शॉर्टिंग निकालने में आसानी जाती है। दूसरा ये इसमें मैं कहूँगा कि आप ये मैंने दोनों क्यों रखी है, क्योंकि भाई ऐसा है काम तो जितना भी कम, जितनी मशीन लो उतनी कम होती है। ये मशीन ट्रांसफार्मर होती है, ये काफ़ी लॉन्ग लॉन्ग स्टिक होती है, बहुत टाइम चलती है, इसको ख़राब होने के चांसेस कम होते हैं। ये S M P S machine होती है, हल्की होती है, इसके ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ये समझ सकते हैं ये आपकी ज़िंदगी भर का साथी है, ये आपके कुछ महीनों या कुछ सालों तक का ही साथी होगा। अगर आप इसको सही से रखो, अर्थिंग वर्थिंग रखो अपने जो भी शॉप है उसमें, तो ये सही तरीके से वर्क करेगी। तो जैसे कि मैंने बता दिया है, दोनों मशीन के प्राइस बहुत ज़्यादा वो नहीं है, उन्नीस बीस है। और प्राइस क्या है कैसे है ये सब डीलर लोगों से पता करो। डीलर जैसे आप रामराज टूल पे पता कर सकते हो भोपाल, या जेड एक्स मलिक आप दिल्ली, दोनों से पता कर सकते हो। और भी आपको नई जानकारी अगर चाहिए इसी तरीके से तो मैं आपको दे दूंगा। तो जिन जिन को ऊपर पीली वाली मशीन का नॉलेज चाहिए, ज्ञान चाहिए, तो मुझे कमेंट पे बताओ, मैं आपके लिए कमेंट पे इस पर वीडियो बना दूंगा। वीडियो कैसा लगा बताएगा ज़रूर। मेरा रिकमेंडेशन ये होगा मेरा रिकमेंडेशन ये होगा कि आप कोराट की मशीन खरीदो। और अगर आप आ, अच्छा नॉलेज लेना चाहते हो और शॉर्टिंग में आप नैनो शॉर्टिंग तक जाना चाहते हो, तो आप अपनी युवा की three double zero five D machine खरीदो, दोनों ही बेस्ट।
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की।
जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।